पैसट घंटे, तीन देश, बीस ड्रेसेज, साथ फोटो शूट्स, लोट कर आगए साहब, लोटने के बाद सिलिंडर घरेलू, जो डोमेस्टिक सिलिंडर है, उसकी कीमत पचास रुपे और बढ़ा दी, तो दिल्ली में अब आप सब को बदाई हो कि हजार रुपे नहीं हु 999 रुपे पचास पैसे, इतनी तो है कि उन्होंने हजार नहीं होने दिया, तो अभी भी कुछ छुटे बचेंगे अपनी जेव में, मैं जब ये प्रेसवारता की बारे में प्रणव भाई से चर्चा कर रहा था, तो कहा कि भई अगरबत्ती लगानी है तो निम्बू, नि आपको याद होगा, पेट्रोल पंप्स पे बड़ी-बड़ी होडिंग्स लगा के कहा था कि सबसीडी सरेंडर कर दीजे, गिव अप सबसीडी, सबसे आहवान किया, आज ये स्थिती पैदा कर दी, कि ये सिलिंडर सरेंडर करने के दिन आ गए, ये हकीकत है, मोदी साहब की सरकार की, कॉंग्रेस सरकार ने गरीब, मध्यमवर्ग, इन सब का ध्यान रखते हुए, कीमतों को काबू में रखने के लिए, कि हमारे आपकी जेब पर ज़्यादा बोज न डालें, सबसीडी दी, दो हजार बारा तेरा में, एल पी जी पर कॉंग्रेस सरकार जो सबसीडी देती थी, वो थी उन चालीस हजार पांच सो अठावन करोड रुपे की, दो हजार तेरा चौदा में, कॉंग्रेस सरकार जाने से पहले काँ अखड़ा है, च्छालीस हजार चार्सो अठावन करोड की सबसीडी दी थी, पांच पर क्व ज़क्रेस पर्ड बड़न हैं, और मुझर अभड साथाम करोड पांच सेवा प्रावन का चार्सो फजार चार्सों कंग्रेस सबसीजिए क्याब श्तरम मुझज देका अखड़ Before we demoted office in 2013 and 2014, the subsidy on LPG went up to 46,458 crore. This is the data as far as our government was concerned. ये आख्रे हमारी सरकार. अब मोधी सरकार आई, आते ही बड़े बड़े नारे दिये, Give up your subsidy, पूरे विश्व में डंका बजाया अपना किसाब, हमने देखिए इतनी बड़ा एक आवान किया और लोग मान रहे हैं हमारी बात. 2015-16 में वो subsidy जो हम छोड़के गए थे 46,458 करोड की वो घटाकर 18 करोड कर दी. और 2016-17 में वो जीरो कर दी. अब हम मार्च से लेकर अब तक 37 दिन हो गएं इस वित्तियवर्ष की. अभी तक आपको Under Recovery और Subsidy के आंकडे नहीं दिखे होंगे, जारी ही नहीं किये क्योंकि कुछ है ही नहीं दिखाने के लिए. और लगातार आप वजन, बोज, मिल्ल क्लास के उपर, गरीब तबके के उपर डाले चले जारे हैं. जबकि यहां आकडे स्पष्ट हैं कि जो 23 करोड लोगों को UPA ने गरीबी रेखा से उपर उठाया था, ना केवल वो 23 करोड वापस गरीबी रेखा के नीचे चले गए हैं, 14 करोड उसमें और बढ़ चुके हैं. जबकि आपको मालूम हैं कि आपकी नीतियों के चलते, आज घर चलाना मुश्किल हो गया है, EMI देना मुश्किल हो गया है, यहां तक की सबजी, तरकारी, तेल, खरीदना भी दूभर हो गया है. You are aware of the hardships that the people of India are facing. You are aware of the price rise. You are aware of the data and it's not our data, it's the World Bank data. 23 million people were brought out of the BPL. not only have those 23 million gone back under the BPL you've added 14 million more ऐसे में सरकार का दिल बड़ा होना चलिए बड़ा तो छोड़ी है तो दिल ही नहीं दिखरा governments are expected to show a large heart especially when the people are facing such profound hardships आप निरंतर पेट्रोल डीजल तो हम बताते ही रहते हैं आपको निरंतर आप अब रसोई गैस में भी डाका डालने लग गए हमारी यह मांग है कि 2014 में जो सिलिंडर 414 रुपे का आज वो 999 रुपे 50 पैसे का आपने कर दिया 585 रुपे 50 पैसे का आपने इसमें बढ़ोत्री की है पिछले साथ साल कृपा करके जिस देश ने आपको इतना कुछ दिया उसको कुछ राहत दीजिए और ये रोल बैक कीजिए 2014 के स्तर पर आप लाने की स्थिती में हैं आप लाईए या तो आपको सरकार चलाना आता नहीं है या आप में से जिनको सरकार चलाना आता है आप उनको चुप रखते हो उनकी बात नहीं सुनते जो भी कारण हो देश राहत की भीक मांग रहा है शरमानीची ऐसी सरकार को जो विश्व में जा जा कर बोलती है कि हमको इतनी सीटें मिली, हमसे पहले ये था, हमसे पहले कुछ साही नहीं हिंदुस्तान में, साव आपसे पहले हिंदुस्तान में इतनी बड़ी बेरोजगारी नहीं थी, इतनी महंगाई नहीं थी, इतनी त्रा स्टिक यूज की चौदा पॉइंट दो किलो के सिलिंडर की बात की कमर्शल की हालत आप जानते हैं क्या कमर्शल सिलिंडर भी अभी एक मई को एक सो चार रुपए बढ़ा दिया उस पर तो आप लगातार चोट पहुंचा रहे हैं अबढ़ां आपिंडर पॉफशल की आपकी ऑटून वेल जा टापट अवटार नीपर्ट के ने अद्टिक कर प्रूप एक मर्शल which has given you so much of recognition to victories, you owe it to the country, that when the country needs relief.